राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, बाबा भीमराव अंबेडकर जी, जिन्होंने इस देश को इतना शानदार और सुंदर संविधान दिया। हमारा देश, हमारी धरती कभी भाषा के नाम पर या धर्म के नाम पर कभी भेदभाव नहीं किया होगा। ये जो धर्म के लेकर के भेदभाव नागरिकों के साथ होगा, उसका विरोध एक एक भारतीय कर रहा है। हम उन्हीं से जानना चाहते हैं कि आखिरकार अपने वोट के लिए क्या भारत की आत्मा को खत्म कर देंगे? आप अपने वोट के लिए समाज में खाई पैदा कर देंगे? ये प्रदेश वो है जहां की जनता ने देखा है और इन्हीं भारतीय जनता पार्टी की भाषा में सुना है। याद कीजिए, वो कहा गया था कब्रिस्तान और शमशान, यही भारतीय जनता पार्टी की भाषा थी। दिवाली और रमजान। भारतीय जनता पार्टी संविधान से इसलिए खिलवाड़ कर रही है क्योंकि उसके पास बहुमत है। बहुमत से आम लोगों की आवाज को नहीं दबाया जा सकता और लोकतंत्र उतना ही मजबूत होगा जितनी आवाज उठेगी, विपक्ष जितनी बात रखेगा। इसलिए जहां तक सवाल डंके की चोट पर और बहस का है, हम तो कहते हैं भारतीय जनता पार्टी के लोगों से कि आप जगह तय कर लें, भारतीय जनता पार्टी के लोग मंच तय कर लें। तीन साल में हमारे बाबा मुख्यमंत्री किसानों को भी नहीं बचा पाए, इसलिए जगह तय कर लें, हम विकास पे बहस करने के लिए तैयार हैं। और याद रखें, देश बेरोजगारी में फंस गया है। इतने बड़े पैमाने पे बेरोजगारी कभी नहीं आई होगी। कभी एक समय मैंने जब क्रांति रथ चलाया था, कहा था कि इस देश में केवल बेरोजगारी नहीं बढ़ी है, अगर यही हालात रहे, चीजें नहीं बदली तो बेरोजगार बाप की भी संख्या बढ़ जाएगी। और अब तो लोग आत्महत्या करने लगे हैं। किसान के बाद अब नौजवान भी आत्महत्या करने लगा है। अर्थव्यवस्था कहाँ पहुंच गई है, उस पर बहस नहीं करना चाहते हैं कि अर्थव्यवस्था कहाँ पर है। नौकरियों के सवाल पर नहीं बहस करना चाहते हैं, नोटबंदी के सवाल पर नहीं बहस करना चाहते हैं। इसलिए हम कहना चाहते हैं कि जहां चाहें वहां विकास पे बहस करना चाहें, हम समाजवादी लोग तैयार हैं।